वैशाली में Jandaha प्रखंड प्रमुख Manish Sahni की हत्या पर अब सियासी बयानबाजी शुरू हो चुकी है। हफ्ता भर पहले हुए इस हत्याकांड के बाद शुक्रवार को नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव Jandaha पहुंचे थे। तेजस्वी यादव ने मृतकों के परिजनों से मुलाकात की और अब इस पर JDU ने जोरदार हमला बोला है। JDU प्रवक्ता Niraj Kumar ने तेजस्वी यादव पर पलटवार करते हुए ट्विटर पर लिखा है कि ट्विटर बउआ तेजस्वी यादव जी, आप भूल गए होंगे, परंतु जिस वैशाली जिले में आप गए हैं उसी वैशाली जिले में कुछ दिन पहले दलितों के घर जले थे, पर आप नहीं गए। आज अपराधियों को प्रमाण पत्र देने Jandaha चले गए। Jandaha घटना में आरोपियों की जल्द गिरफ्तारी होगी। इस सरकार में उन्हें बचाने वाला कोई नहीं है। बता दें कि नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने Jandaha प्रखंड के दुलौर गांव में Manish Sahni के परिजनों से भेंट की। उन्होंने मृतक मनीष के भाई ओम प्रकाश सहनी से घटना के बारे में जानकारी ली। मनीष के परिजनों ने पुलिस पर कार्रवाई में लापरवाही बरतने का आरोप लगाया। इस पर उन्होंने मनीष के परिजनों को अपराधियों के खिलाफ कार्रवाई का भरोसा दिलाया। Jandaha जाने से पहले तेजस्वी यादव ने पटना में बिहार में बढ़ते अपराध को लेकर नीतीश कुमार पर जमकर घेरा था। तेजस्वी यादव बिहार में बढ़ते अपराध को लेकर नीतीश सरकार पर लगातार हमला बोल रहे हैं, तो JDU की तरफ से भी जवाबी हमला जारी है। Live Cities के लिए देवांशु प्रभात की रिपोर्ट।